Vaccination मानव इतिहास में सबसे सक्सेसफुल पब्लिक हेल्थ इन्वेंशन में से एक है। इससे दुनिया में कई बीमारियों को इरेडिकेट करने में हेल्प किया है और साथ ही साथ कई डिजीज़ की इंटेंसिटी को स्प्रेड होने में भी मिनिमाइज किया है। WHO के अनुसार vaccination से हर साल दो से तीन मिलियन लोग टिटनेस, इन्फ्लुएंजा, मीजल्स और डिप्थीरिया जैसी बीमारी से बचाए जाते हैं। हमारा आज का टॉपिक है इमेजिन अगर India ने अपना खुद का COVID-19 वैक्सीन मैन्युफैक्चर नहीं किया होता तो फिर क्या होता। आप सोच रहे होंगे क्या ये इवन पॉसिबल भी था कि अपना खुद का वैक्सीन नहीं होता India के पास? तो बता दें कि ये बिल्कुल पॉसिबल था और ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि India ने अपना खुद का वैक्सीन बनाया है from the onset of the disease. Vaccine तो पहले भी बने हैं पर वो डिजीज़ के वाइड स्प्रेड होने के बाद बने हैं। यूएस में पोलियो vaccination ड्राइव शुरू हुआ था 1955 में और 1979 में यूएस ने अपने आप को पोलियो फ्री कंट्री डिक्लेयर किया था। वहीं India में पोलियो vaccination ड्राइव सेकेंड अक्टूबर 1994 में शुरू हुआ और India को पोलियो फ्री कंट्री जैन 2014 में डिक्लेयर किया गया था। उस टाइम India में एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट एपीआई नहीं था और जब यूएस में vaccination ड्राइव ओवर हो गया तब वो रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करना शुरू किए। इसी कारण India almost 20 years behind हो गया इन टर्म्स ऑफ इम्यूनाइजेशन। और यही हुआ था स्मॉल पॉक्स vaccination में भी। 1802 में स्मॉल पॉक्स वैक्सीन का इन्वेंट किया था डॉक्टर एडवर्ड जेनर ने और India में इसका फर्स्ट डोज लगा था 1850 में, जो कि ग्रेट ब्रिटेन से इंपोर्ट किया गया। करंट सिचुएशन में Serum Institute और Bharat Biotech COVID-19 के वैक्सीन manufacturing शुरू किए, जिसकी वजह से जैन 2021 में India में vaccination ड्राइव शुरू हो गया और आज की डेट में लगभग 25 करोड़ डोजेस लग चुके हैं और ऑलमोस्ट 5 करोड़ लोग फुल्ली वैक्सीनेटेड हो गए हैं। अगर हमारी फार्मा इंडस्ट्रीज इतनी स्ट्रांग नहीं होती और टाइम पे manufacturing नहीं शुरू करती तो शायद हम लोग को वैक्सीन मिलने में कई साल लग जाते। ऐसा इसलिए होता क्योंकि वैक्सीन manufacturing कंट्री पहले अपनी कंट्रीज़ को फुल्ली वैक्सीनेट करते और उसके बाद ही वो एक्सपोर्ट शुरू करते और साथ ही साथ India में हाई डिमांड होती जिसको शायद कोई भी कंट्री एक साथ पूरा न-, नहीं कर पाती। करंट सिनेरियो में भी कुछ चैलेंजेस हुए, जैसे कि रॉ मटेरियल सप्लाई में इशू हुआ था और अभी भी आईपीआर ग्रांट्स के बारे में डिस्कशन चल रहे हैं। But we are very thankful to pharma companies, government, logistical companies and frontline warriors for making impossible possible. And with all the facilities provided, it is our duty to get vaccinated and be a COVID-free country.